Hello friends, welcome to our YouTube channel Robin fashion designer. दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि आपने देखा होगा काफ़ी महिलाएं ऐसी होती हैं कि उनका जो सूट होता है वो पहनने के बाद या तो लेफ़्ट हैंड की तरफ घूमता है या फिर राइट हैंड की तरफ घूमता है, और वो बार बार अपने सूट को इस प्रकार से सीधा करती रहती हैं। जैसे लेफ्ट अगर राइट की तरफ घूम रहा है तो उसको बार बार खींच के सीधा करती हैं। एक्चुअली दोस्तों, ये प्रॉब्लम होती क्यों है, आपको आज की वीडियो में मैं पूरी एक एक चीज़ बारीकी से बताऊंगा कि ऐसा क्यों होता है कि सूट पहनने के बाद एक तरफ घूमता है और इसे कैसे ठीक किया जा सकता है। लेकिन दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं, अगर आप स्टिचिंग का शौक़ रखते हो तो आप हमारा ऑनलाइन स्टिचिंग कोर्स ज्वाइन कर सकते हो। स्क्रीन के ऊपर आपको दो नंबर दिखाई दे रहे होंगे, इन नंबर पर कॉल करके आप हमारे पूरे कोर्स की डिटेल्स ले सकते हो और घर पर बैठ के आराम से पूरा स्टिचिंग का बेसिक कोर्स सीख सकते हो। और दोस्तों, आप हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो, इंस्टाग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो दोस्तों, अब शुरू करते हैं आज की वीडियो और सीख लेते हैं कुछ नया। तो फ्रेंड्स, किसी भी सूट को पहनने के बाद वो जो घूमता है उसके पीछे जो सबसे बड़ा कारण होता है वो होता है कपड़े का तिरछापन या फिर कपड़े में कान होना। अब दोस्तों, ये कान या फिर तिरछापन क्या होता है ये मैं आपको डायरेक्ट कपड़े पे ही समझाता हूँ। ये देखिए, मेरे पास एक ये कपड़ा है, ठीक है, और इसमें से हमको मान लो सूट बनाना है। तो जब भी आपने सूट बनाना है तो सबसे पहले आपको एक चीज़ नोट करनी है। ये देखिए, हमेशा जब भी आप हम सूट की कटिंग करते हैं, हमारे पास खुला कपड़ा है, तो जब भी कटिंग की जाती है तो ये जो किनारी वाले हिस्से होते हैं ना, आप देख सकते हो इसमें जो किनारी है, किनारी वाले हिस्से का मतलब है कि कपड़े में सीधापन है, कोई दिक्कत नहीं है। और आपने इसकी जो कटिंग इस प्रकार से करनी होती है। मान लीजिए जैसे हमने फ्रंट निकाल लिया इसका, लेकिन जब भी आपने कटिंग करनी है, कटिंग करते समय आपको जिस चीज़ का ध्यान रखना है, कपड़े में ये देखना है कि कान या तिरछापन तो नहीं है। अब उसको चेक कैसे करना है ये देखें, कपड़े को सीधा रखा और इस कपड़े को आपने यूँ खींच के देखना है इस प्रकार से, ठीक है। आप देख रहे हो इसको मैं खींच रहा हूँ बिल्कुल आराम से और इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आ रही, बिल्कुल सीधा का सीधा है। ये देखिए, कुछ भी प्रॉब्लम इस कपड़े में नहीं है, यानी कि ये कपड़ा बिल्कुल बढ़िया परफेक्ट है कटिंग करने के लिए। लेकिन कुछ कपड़े ऐसे होते हैं जब हम उनकी कटिंग करते हैं ना तो हमें पता नहीं होता कि कपड़े में कान है या नहीं है। एक्चुअली दोस्तों, ये गलती हो जाती है, हमसे भी हो जाती थी जब हम बिगिनर थे, तो हमें नहीं पता होता था कि कपड़े में कान है कि नहीं, और हम कटिंग कर देते तो पूरा सूट बना देते थे। लेकिन सूट जब पहनने के बाद पता लगता था वही वो तो एक तरफ घूम रहा है। तो दोस्तों, अब आपको क्या करना है, ये देखिए, अब मैं आपको एक दूसरा कपड़ा दिखाता हूँ। ये देखिए, अक्सर दोस्तों इस तरह के जो कपड़े होते हैं ना, ये कपड़ा आप देख सकते हो, मेरे पास एक शार्टन का कपड़ा है। इस तरह के कपड़े में भी दोस्तों ये प्रॉब्लम आती है। अब देखिए, इस कपड़े को मैं जो खींचूंगा ना, ये देखिए, ये देखिए, खींचने के बाद इसमें काफ़ी स्ट्रेचेबिलिटी आ रही है, आप देख सकते हो कितना खिंच रहा है ये, और इसके अंदर कान भी है। अगर इसको मैं बिना अस्तर के बना दूंगा तो दोस्तों इस कान को हम नहीं निकाल सकते। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि अगर किसी भी कपड़े में कान है या फिर तिरछापन है, आपको लग रहा है, महसूस हो रहा है, तो अपने आप ही पता लग जाता है दोस्तों कपड़े को पकड़ते ही कि भाई ये कपड़ा घूम रहा है एक तरफ। तो उस कपड़े को किस प्रकार से बनाना है वो भी मैं आपको बताता हूँ। ये देखिए, अब एक सूट और दिखाता हूँ मैं आपको। ये देखिए, ये कपड़ा बिल्कुल सिंपल है, नॉर्मल, कोई प्रॉब्लम इसके अंदर नहीं है। लेकिन मेरे पास एक सूट है, ये सूट को आपको मैं दिखाता हूँ।
ये देखिए फ्रेंड्स, ठीक है। अब मुझे पता है कि इस कपड़े के अंदर कान है। कैसे पता है? क्योंकि इस कपड़े को देखिए मैं खींच के आपको दिखाता हूँ। ये देखिए कितना तिरछापन इस कपड़े के अंदर है। अगर इसको मैं बना दूंगा ऐसे कैसे, तो दोस्तों ये सूट एक तरफ घूमेगा ही घूमेगा। अब प्रॉब्लम ये है कि क्या ऐसा किया जाए कि जिससे कि आपका जो सूट है वो बिल्कुल सही हो जाए। अब प्रॉब्लम ये दोस्तों एक ये भी होती है कि मुझे काफ़ी लोग ये भी कहते हैं कि सर सूट तो अब अब हमने बना लिया है कि हमारा सूट एक तरफ घूम भी रहा है, लेकिन उसको अब कैसे ठीक किया ताकि वो एक तरफ ना घूमे। तो दोस्तों अब इसका जो मेन जो उपाय है वो यही है कि जब अगर किसी कपड़े के अंदर कान या तिरछापन होता है तो उसके अंदर चाहे अस्तर की ज़रूरत है या ना, यानी कि लाइनिंग की बात कर रहा हूँ मैं दोस्तों। अगर आपको लगता है कि कोई कपड़े में कान है ये घूमेगा तो उसके अंदर आपको अस्तर लगाना होगा। अस्तर लगाने से दोस्तों क्या होता है कि अस्तर के अंदर जो उसको पकड़ मिल जाती है कपड़े को, तो वो क्या है कि उसका घूमना बंद हो जाता है। तो बस एक यही उपाय है। अब उसको करना कैसे है ये सारी चीज़ें मैं आपको प्रैक्टिकली बताऊंगा। मुझे पता है कि इसके अंदर कान है। अब दोस्तों सबसे पहले मैं अस्तर की कटिंग करूंगा। अस्तर की कटिंग करने के बाद जब इसको सूट को मैं बनाऊंगा तो ये किसी भी कंडीशन में एक तरफ नहीं घूमेगा। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो ये जो सूट है जो अभी मैंने आपको दिखाया है, इसके मैंने अस्तर की कटिंग कर ली है और साथ में इसका जो फ्रंट वाला हिस्सा है उसकी भी मैंने कटिंग कर ली है। आप देख सकते हो ये इसका अस्तर है और ये इसका फ्रंट वाला पार्ट है। और दोस्तों इसका जो बैक हिस्सा है अभी मैं नहीं काट रहा, अभी आपको मैं दिखा रहा हूँ। ये देखिए कितना ज़्यादा कपड़ा स्ट्रेच हो रहा है और कितनी ज़्यादा कपड़े में कान है, आप देख सकते हो बहुत ज़्यादा ही इसमें कान है। अब दोस्तों ये जो सारी की सारी कान है कैसे निकालनी है, अब मैं आपको प्रैक्टिकली पहले इसका जो फ्रंट वाला पार्ट है इसमें अस्तर ज्वाइंट करके दिखाऊंगा। और अस्तर को ज्वाइंट करने के बाद इसका जो तिरछापन है या जो इसकी कान है आपको बिल्कुल भी नज़र नहीं आएगी। अभी फ़िलहाल इसके अंदर बहुत ज़्यादा तिरछापन है, बहुत ज़्यादा कान है, आप देख सकते हो, ठीक है। अगर बिना अस्तर के इसको मैं बनाता हूँ तो बहुत ज़्यादा इसमें प्रॉब्लम आने वाली है। तो दोस्तों अब इसमें जैसे मैं अस्तर लगाऊंगा और ये जो आप देख सकते हो कितनी कान है, कितना तिरछापन है, ये सारी की सारी आपको अस्तर लगाने के बाद बिल्कुल भी नज़र नहीं आएगी। और पहनने के बाद सूट भी जो है होगा आपका एक तरफ की तरफ नहीं घूमेगा। और दोस्तों इस तरीके से जो मैं आपको फार्मूला बता रहा हूँ, अगर आपका कोई सूट आपने बना लिया है बिना अस्तर लगाए और वो घूम रहा है तो आपको करना कुछ नहीं, आपको पूरा सूट उधेड़ना होगा, उसके अंदर अस्तर लगाना होगा, तो ही वो आपका सूट है ठीक हो पाएगा। अब इसके अंदर मैं आपको अस्तर लगाने के बाद फिर इसी सूट को मैं आपको दिखाऊंगा, बिल्कुल भी आपको कान नज़र नहीं आएगी। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो इसके अंदर जो फ्रंट वाला पार्ट है ये आप देख सकते हो मैंने इसके अंदर अस्तर लगा दिया है। और अस्तर लगाने के बाद अब मैं आपको बिल्कुल आसानी से दिखाता हूँ। ये देखिए इसको मैं काफ़ी खींच रहा हूँ, वो कपड़े में बिल्कुल भी स्ट्रेचेबिलिटी नहीं हो रही। आप देखें इधर से दिखाता हूँ मैं आपको, पूरा जोर लगा के मैं खींच रहा हूँ। और अस्तर लगाने से बस दोस्तों यही फ़ायदा होता है कि अगर आपके कपड़े में कान है, कान तो ज़रूर रहेगी, लेकिन सूट पहनने के बाद एक तरफ नहीं घूमेगा, क्योंकि अस्तर से नीचे सपोर्ट मिल जाता है। ये देखिए नहीं हो रहा बिल्कुल भी स्ट्रेच। और इसका भी जो बैक पार्ट है अभी मैंने काटा भी नहीं है, ये देखिए इस कपड़े को मैं आपको खींच के दिखाऊंगा और इसके अंदर आपको देखिए कितनी कान नज़र आएगी। ये देखिए इसको मैं खींच रहा हूँ, आप देख सकते हो कितना स्ट्रेच हो रहा है, ठीक है। और इसमें कान भी कपड़े में तभी स्ट्रेच हो रहा है और इसके अंदर बिल्कुल भी स्ट्रेचेबिलिटी नहीं है। तो फ्रेंड्स यही एक तरीका है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो, जिसमें मैंने आपको बताने की कोशिश की है कि सूट एक तरफ क्यों घूमता है और कैसे ठीक किया जा सकता है, अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। चैनल पर पहली बार तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। Thank you very much.